हाँ जी, गुड मॉर्निंग आप सभी को। आज मैं सुबह मॉर्निंग में क्लास नहीं ले पाया। CA foundation की लॉ की बिजनेस लॉ हमने स्टार्ट कर रखा है, contract एक्ट, और उसमें कुछ चीज़ें हम कर चुके हैं। सुबह डॉक्टर की अपॉइंटमेंट के कारण मैं आप लोगों की लाइव क्लास नहीं ले पाया, इसलिए बेटा मैंने ये लेक्चर रिकॉर्ड करके इस क्लास में डाल दिया है, यूट्यूब पे डाल दिया है। तो इस क्लास के अंदर बेसिकली CA foundation के contract एक्ट की यूनिट वन की क्लास के अंदर हम क्या करने वाले हैं, इस पूरे वीडियो के अंदर जो आज की क्लास है इसमें हम समझेंगे टाइप ऑफ contract, और कोई मैटर नहीं करेंगे और कोई भी डिस्कस नहीं करेंगे। सिर्फ क्या करना है बेटा, नाम है इंडियन contract एक्ट, तो contract कितने प्रकार के होते हैं ये हम इस वीडियो के अंदर अपना रखेंगे। मुझे पता है कुछ बच्चे ये कहेंगे कि सर उतने मज़े नहीं आए जितना हम लाइव क्लास में लेते हैं, उसमें हम चैट करते रहते हैं और काफ़ी हंसते रहते हैं, लेकिन कई बार सिचुएशंस के अकॉर्डिंग हमें एडजस्ट करना पड़ता है। और मेरी पूरी कोशिश रहेगी लाइव क्लास से भी अच्छे तरीके से मैं इस वीडियो के अंदर आपको समझाऊंगा कि टाइप ऑफ contract कैसे होते हैं। और मुझे पता आप बहुत अच्छे तरीके से अंडरस्टैंड भी करते हैं। कल बहुत सारे बच्चों ने लो, लो के नोट्स के फ़ोटो खींच के मुझे भेजे, काबिल तारीफ़ नोट्स बना रखे थे। कुछ नालायक बोल रहे थे कि नोट्स नहीं बनाने होते हैं, ये वो फलान ढिकान, उनके लिए मैं अलग से लेक्चर बना के बताऊंगा कि नोट्स क्यों बनाने होते हैं और कितने ज़रूरी होते हैं। खैर, यूनिट का ओवरव्यू में आपको थर्ड नंबर पे दिखेगा टाइप ऑफ contract. तो बेटा आज की क्लास में हम कर रहे हैं टाइप ऑफ contract, contract कितने तरीके के होते हैं। जी सर, सर इससे पहले का बेटा हम अपने क्लासेस में कर चुके हैं ऑलरेडी कि एग्रीमेंट क्या होता है, ऑफर क्या होता है, एटसेट्रा। तो आज की वीडियो सिर्फ किस चीज़ के लिए है, contract क्या है ये नहीं, टाइप ऑफ contract क्या है। तो बेटा हम पेज नंबर निकाल लेंगे फटाफट, इंस्टीट्यूट का स्टडी मटेरियल, पेज नंबर सभी बच्चों को निकालना है, ये रहा एक पॉइंट सात पेज पे दे रखा टाइप ऑफ contract. Contract कितने प्रकार का होता है फटाफट देखिएगा बेटा मेरे साथ, मैं थोड़ा सा फास्ट पढ़ाऊंगा आपको और ये देखूंगा क्या आप सारी बातों को कैच कर पाते हैं या नहीं कर पाते। बेटा गधे की और घोड़े की पहचान तभी होती है कौन कितना फास्ट उस चीज़ को रिकॉग्नाइज करता है। कई नालायक इंसान ऐसे हैं और कई पढ़ाने वाले भी मोहतरमा ऐसे ही हैं, भाई साहब भगवान जी ऐसे ही बना रखे हैं कि वो खाली टाइप ऑफ contract पे तीन तीन क्लास लगा देते हैं। अरे भाई ये मुद्दा तो सिर्फ सिर्फ और सिर्फ बीस से पच्चीस मिनट का है। अगर आपका डिलीवरी की टेक्निक ठीक है और बच्चे का दिमाग अगर इंटेलिजेंट है तो टाइप ऑफ contract उसके सामने इतू सा टॉपिक है। चलिए बेटा करते हैं स्टार्ट। Contract के मेजर तीन टाइप होते हैं, बेटा ध्यान से सुनो। Contract तीन टाइप का, मेजरली तीन भागों में इसको डिवाइड कर रखा है, वैलिडिटी के आधार पर, फॉर्मेशन, फॉर्मेशन के आधार पर, और तीसरा परफॉर्मेंस के आधार पर। अगर कोई आपसे पूछे बेटा contract को ब्रॉडली किन तीन भागों में डिवाइड किया है तो आप क्या बोलेंगे सर, वैलिडिटी के आधार पर, परफॉर्मेंस के आधार पर और फॉर्मेशन के आधार पर। हम बिट बाय बिट एक एक सेक्टर को पकड़ेंगे और इसके सारे सब टाइप करेंगे। वैलिडिटी के आधार पर मैंने लास्ट क्लास में भी आपसे चर्चा की थी, लेकिन मैं स्टिल उसको दोबारा रिवाइज करूंगा, हो सकता है किसी बच्चे ने लास्ट क्लास हमारी ना ली हो तो।
वैलिडिटी के आधार पर सबसे पहला contract वैलिड contract, नाम क्या है बेटा? वैलिड contract, जिसके अंदर सब अच्छा, हिंदी में समझे फिलहाल, लैंग्वेज बाद में याद करेंगे, जिसके अंदर जो चाहिए सब कुछ था, सारे लीगल रिक्वायरमेंट को जो पूरा करता है वो कौन सा है? वैलिड contract है, जिसमें कोई कमी नहीं, वैलिड contract हो गया। इतना ही बेटे। वैलिड contract कौन? जो सारी एसेंशियल रिक्वायरमेंट्स को पूरा करता है। वर्ड देखिएगा मैंने क्या बोला बेटा, एसेंशियल, एसेंशियल रिक्वायरमेंट्स को पूरा करता है, उसको वैलिड contract बोलते हैं। दूसरा सर वॉइड contract, वर्ड है वॉइड लेकिन नाम के पीछे contract लगा हुआ है। कल की क्लास में क्या बोला था बेटा, वॉइड contract जब भी लिखा मिले समझ जाना, जो कभी तो था वैलिड, जब बनाते टाइम तो वैलिड था, पर बाद में भगवान ने चाहा ऐसा कुछ हुआ, ये वैलिड से क्या बन गया, वॉइड। तो वॉइड contract में जस्ट बोलूं तो समझ जाना, जो पहले कभी ना कभी थे वैलिड और बाद में बन गए किसी कारण से वॉइड, तो कभी तो वैलिड थे ना ये। फॉर एग्जाम्पल मैंने कल की क्लास में एग्जाम्पल दिया था, कोई बंदा मुझे बोलता है सर आप मेरी पेंटिंग बना दोगे, मैंने कहा जी बना दूंगा, और पेंटिंग बनाने के लिए मैंने उससे पाँच हज़ार रुपये ले लिए। उसने पेंटिंग बनवाने का ऑफर दिया, मैंने ऑफर एक्सेप्ट किया, ऑफर प्लस एक्सेप्टेंस बन गया एग्रीमेंट। बट सब कुछ ठीक ठाक था, वैलिड contract था, बट अगले दिन एक्सीडेंट में मेरे यहाँ से दोनों हाथ कट जाते हैं, कट गए परमानेंटली बेटा, डिस्कनेक्ट हो गए। तो अब मैं क्या चाह के भी उस बंदे की पेंटिंग बना सकता हूँ? जी नहीं। तो कुछ जब बनाया था जब वैलिड था, पर अब चाह के भी भगवान विष्णु भी आ जाए तो भी मैं इस contract को पूरा नहीं कर सकता। तो जब एक contract ceases to be enforceable हो जाता है, जिसको अब चाह के भी एनफोर्स नहीं किया जा सकता, तो जिस दिन ऐसा होगा ये क्या बन जाएगा, वॉइड contract बन जाएगा। ध्यान दें, कल की क्लास में मैंने एक चीज़ और भी बताई थी, वॉइड एग्रीमेंट और वॉइड contract में फर्क होता है। वॉइड एग्रीमेंट तो वो है जो कभी contract बने ही नहीं, वॉइड contract वो हैं जो पहले तो वैलिड contract थे, पर बाद में लॉ में चेंज आने की वजह से या कोई एक्सीडेंटल सुपरविनिंग इम्पॉसिबिलिटी होने की वजह से वो क्या बन गए, वॉइड। एक एग्जांपल मैंने कल की क्लास में और भी दिया था, फटाफट रिवाइज कराऊं। मैंने आपको, मैं आपको प्राइवेट कोचिंग पढ़ाता हूँ, आपने मेरे से लॉ पढ़ना है, हमारा कॉन्टैक्ट हो चुका है, लेकिन अगर कल को न्यूज़पेपर में गवर्नमेंट आदेश देती है कि अब प्राइवेट कोचिंग बैन कर दी जाएंगी, कोई भी आदमी प्राइवेट कोचिंग नहीं पढ़ा सकता, लॉ को हम सुपरसीड नहीं कर सकते बेटा। जैसे ही आदेश आएगा, हमारा contract जब बनाया था उस टाइम बैन नहीं था तो वैलिड था, और अब क्या हो चुका, वॉइड contract। तो फटाफट रिकॉल कीजिएगा, जो सारे सारे लक्षण पूरे करता है वैलिड contract, जो कभी तो वैलिड था, बाद में किसी लॉ में चेंज आने की वजह से या एक्सीडेंट की वजह से क्या हो गया, वॉइड हो गया, कहलाता है वॉइड contract। तीसरा कौन सा, वॉइडेबल contract, ये सबसे खतरनाक कैटेगरी है बेटा। तीसरा कौन सा, वॉइडेबल contract। सर वॉइडेबल जिसके अंदर कंसेंट फ्री नहीं होती। आपको याद है लास्ट क्लास में मैंने बताया था कंसेंट के दुश्मन होते हैं coercion, physical force, undue influence, mental force. Coercion, undue influence, fraud और मिसरिप्रेजेंटेशन, ये दुश्मन होते हैं साहब कंसेंट के। जब कंसेंट फ्री नहीं होती, किसी एक के साथ गलत होता है, दूसरा उसके साथ ठीक कर रहा होता है। मैंने एग्जांपल क्या दिया था, अगर मेरे को यहाँ बंदूक रख के मुझसे हाँ भरवाएगा, हाँ तो मैंने भर दी, एक्सेप्ट तो मैंने कर दिया, पर वो एक्सेप्ट मैंने दिल से नहीं किया था। जब जब कोई बंदा दिल से एक्सेप्ट नहीं करता, उस contract को आप वैलिड contract नहीं बोल सकते, वॉइड contract नहीं बोल सकते, वॉइडेबल contract बोलते हैं। सर वॉइडेबल contract इसको क्यों बोला? यहाँ एक पार्टी को बेटा कोर्ट रिलीफ देगी, दूसरे को सजा देगी। जिस एक पार्टी को रिलीफ पाने का अधिकार है उसके लिए उस, उसी के पास ऑप्शन होता है कोर्ट में जाने का। तो वॉइडेबल contract की डेफिनेशन क्या होती है? वो एक ऐसा एग्रीमेंट जिसमें एक पार्टी को तो कोर्ट में जाने का राइट है बट दूसरी पार्टी को कोर्ट में जाने का राइट नहीं होता, जो at the option of one party तो होता है but not for the option of other party नहीं होता, ऐसे contract को वॉइडेबल बोला जाता है। वॉइडेबल contract को अगर हिंदी में बोलूँ तो गड़बड़ contract, एक के साथ गड़बड़ हुई है, दूसरे ने गड़बड़ करी है। अगर जिसके साथ गड़बड़ हुई है वो कहता है ओके होने दो, मुझे कोई दिक्कत नहीं, फिर तो बेटा ये वैलिड है। ध्यान दें, जिसके साथ गलत हुआ है अगर वो कोर्ट में चिल्ला चिल्ला के बोल दे मैं खुश हूं, तो कोर्ट कुछ नहीं कर सकते बेटा। It means voidable contract तभी वॉइडेबल होता है जब जिसके साथ गलत हुआ है वो कोर्ट में जाता है और अपने लिए न्याय की मांग करता है। तो वॉइडेबल contract भी हमने समझा। और लास्ट कौन सा है? Illegal. Illegal agreement. Sir illegal कौन से होते हैं? वॉइड में और इलीगल में फर्क होता है बेटा। इलीगल जो लॉ के अगेंस्ट होते हैं, वॉइड लॉ के अगेंस्ट नहीं होते। मैं बोलता हूं आपके लिए, मैं चांद तारे तोड़ के लाऊंगा, ये वॉइड एग्रीमेंट है पर इसमें इलीगल कुछ भी नहीं है। मैं आप, आपका मन रखने के लिए आपसे कुछ भी बोलता हूं, लेकिन मैं अगर किसी स्टूडेंट के साथ मिलकर चोरी करने की प्लानिंग करता हूं, चोरी करने का कोई कॉन्टैक्ट करता हूं, तो बेटा ये गलत बात है, ये इलीगल है, चोरी करना पाप है। जब आप लॉ के अगेंस्ट चलते हो, लॉ के अगेंस्ट चलते हो, उसको कुचलते हो, तो क्या कहलाता है? Illegal agreement. तो इलीगल और वॉइड में फर्क समझ में आया? इल, सारे इलीगल वॉइड होते हैं बट सारे वॉइड इलीगल नहीं होते। हर पीली चीज सोना नहीं होती पर सोना जरूर पीले रंग का होता है, इसलिए ध्यान रखना बेटा, सारे इलीगल वॉइड होते हैं बट सारे वॉइड इलीगल नहीं होते। इलीगल वॉइड में दूसरा फर्क बता दूं, वैसे तो मैं डिफरेंस डिटेल में करवाऊंगा। इलीगल कॉन्टैक्ट करने पे आपको जूते पड़ते हैं, पनिशमेंट मिलती है, पर वॉइड कॉन्टैक्ट करने पे आपको पनिशमेंट नहीं मिलती है। जी सर। पांचवा बेटा अनएनफोर्सेबल, मैंने not enforceable नहीं बोला, अनएनफोर्सेबल contract. एक लाइन में याद करना हो, जो वैसे तो सही थे बट कोई टेक्निकली मिस्टेक रहेगी, याद रखिएगा कोई टेक्निकल गड़बड़ रहेगी। जैसे contract सारा सही था पर रिटर्न में होना जरूरी था, उस पर साइन होनी जरूरी थी, वो रिटर्न में और साइन नहीं था, तो बेटा ये फॉर्मेलिटी जहां रह जाती है पूरी करनी, बाकी सब कुछ ठीक था। जो गुड इन सब्सटेंस, जहां इंटेंशन तो सही थी बट टेक्निकली कोई फॉल्ट रह जाता है, उसको अनएनफोर्सेबल contract बोला जाता है। मैं सभी बच्चों से दरख्वास्त करूंगा मेरे साथ साथ रिकॉल करना, वैलिड जो सारे कंडीशंस पूरी करता है, वॉइड contract जो कभी वैलिड था पर लॉ में चेंज की वजह से या ड्यू टू एक्सीडेंटली कुछ ऐसा हो गया कि वो इम्पॉसिबल हो गया है, उसको बोलते हैं क्या? Void contract. वॉइडेबल गड़बड़ झाला contract, जहां एक पार्टी के साथ गलत होता है दूसरे के साथ ठीक होता है। अल्टीमेटली मैं कह सकता हूं जिसकी कंसेंट फ्री नहीं होती वो सारे के सारे क्या होते हैं? वॉइडेबल contract होते हैं। फोर्थ क्या है? इलीगल contract, जिसको लोन करने से मना कर रखा है और फिर भी आप वो कॉन्टैक्ट करते हैं तो इसका क्या कहलाते हैं? इलीगल। यहाँ जूते पड़ेंगे, ध्यान रखना, इलीगल में जूते पड़ते हैं। और फाइव क्या है आपका? अनएनफोर्सेबल। क्या बोलेंगे? जो वैसे तो सर सही था पर टेक्निकली कहीं ना कहीं फॉल्ट रह गया, उसको बोलते हैं अनएनफोर्सेबल contract. जी सर।
सर एक बार फटाफट इनको मिलवा सकते हो या हमें होमवर्क दे, सर प्लीज़ हमें होमवर्क दे दो ना ये पढ़ना, तुम्हें होमवर्क मिलेगा, बट एक बार मैं फटाफट रीड करवा दूं बेटा मैंने क्या क्या आपको बताया है। वैलिड contract फटाफट देखिएगा, an agreement which is binding and enforceable is a valid contract. It contain all the underline this essential requirement, जो एसेंशियल रिक्वायरमेंट को पूरा करता है वैलिड कहलाता है। सर वॉइड कौन सा? एक contract जो सीजेज, सीजेज होता है बेटा खत्म हो गया, और खत्म हो गया एनफोर्सेबल बाय लॉ, जो लॉ भी चाहे तो पूरा नहीं करा सकता। जिस दिन ऐसा हो गया, जिस दिन मेरे हाथ कट गए थे, अब मैं आगे से पेंटिंग नहीं बना सकता, इसको बोलते हैं क्या? वॉइड contract. ध्यान दें, वॉइड contract वो है जो कभी तो वैलिड था पर बाद में वॉइड बना। वॉइडेबल contract डेफिनेशन देखिए, डेफिनेशन में बहुत कुछ छिपा बेटा। An agreement which is enforceable by law at the option of one party, एक पार्टी को कोर्ट में जाने का राइट है, but not at the option of one party. अरे जो गलत करेगा वो कोर्ट में कैसे जाएगा, उसको जाते जूते पड़ेंगे, तो जिसके साथ गलत हुआ है वही कोर्ट में जाने का राइट रखता है। इसको क्या बोलते हैं बेटा? वॉइडेबल contract. सर आपने बिल्कुल यही पढ़ाया था जी। सर वॉइडेबल contract में और वॉइड contract में अंतर बताओ। इसने कहा थ्री एस्पेक्ट में अंतर होता है, वॉइडेबल contract में और वॉइड contract में। फर्स्ट डेफिनेशन में अंतर है, आपको पता दोनों की डेफिनेशन अलग अलग है। सर डेफिनेशन क्या है, पढ़ के देखो चुपचाप। स्पून फीडिंग मैं आपको क्लास में सभी कभी नहीं सिखाऊंगा, चम्मच पग में पानी डाल के आपको मैं कभी नहीं पिलाऊंगा। बेटा जो आपको बैसाखी देना सिखाते हैं, जो आपको हैंडीकैप बनाते हैं, ऐसे ऐसे लोगों से आपको दूर रहना चाहिए। जब तक आप खुद सेल्फ स्टडी करके चीज़ों को नहीं समझेंगे, प्रॉब्लम आएगी और मेरे से नहीं पूछेंगे, बात नहीं बनेगी। सुना है ना आपने कहावत, समझदार को इशारा काफ़ी। जो टैलेंटेड स्टूडेंट्स हैं वो इशारा पकड़ते हैं और इशारा पकड़े पूरा चैप्टर कर डालते हैं, जहाँ दिक्कत आती है वो मुझसे पूछते हैं। नेक्स्ट क्लास में इसको मैं और डिटेल में करवाने वाला हूँ, नो इशू, लेकिन आप भी तो अपना माइंड लगाइएगा ना। तो डेफिनेशंस अलग अलग हैं। नेचर, वॉइड contract पहले वैलिड होता था, बाद में इम्पॉसिबिलिटी की वजह से वॉइड हो गया। पर वॉइडेबल जब तक वैलिड है, जब तक आप उसके ऊपर, जब तक आप उसके ऊपर ऑब्जेक्शन नहीं करते। मान लीजिए बेटा मेरी कंसेंट किसी ने जबरदस्ती ली है, फ्री नहीं है, कोर्ट मेरी मदद करने के लिए आया, मैंने कहा मैं खुश हूं, तो बेटा ये वैलिड contract है। अगर आप खुश हैं किसी के साथ, चाहे जोर जबरदस्ती आपके साथ हो रही है, तो उसको वैलिड ही contract माना जाएगा। It mean sir voidable जब तक वॉइडेबल नहीं माना जाता जब तक सामने वाली पार्टी उसके ऊपर ऑब्जेक्शन ना कर देती, ये ध्यान रखना बेटा। तो नेचर में फर्क है। तीसरा राइट, वॉइड contract के, के अंदर किसी पार्टी को कोई राइट नहीं मिलता, याद रखिएगा बेटा। वॉइड contract के अंदर किसी पार्टी को कोई राइट नहीं मिलता, जबकि वैलिड contract के, सॉरी वॉइडेबल के contract के अंदर एक पार्टी के पास राइट आता है। क्या? वो contract को रेस्काइंड कर सकते हैं, जिसके साथ धोखा हुआ है वो contract को कैंसिल कर सकता है। जी सर, जो ऊपर मैंने बताया इसको समराइज करके नीचे दे रखा है। ये चार पॉइंट्स बताओ, आप करोगे मैं कराऊं? सर प्लीज आप करवा दो। ओके, फर्स्ट में कहता है वॉइड वो जो सीजेज टू बी एनफोर्सेबल है, जिसको पूरा नहीं किया जा सकता। वॉइडेबल जो at the option of one party होता है। कोज contract क्यों सर पहले वैलिड था बाद में वॉइड क्यों हुआ? लॉ में चेंज आने की वजह से या सुपरवीनिंग इम्पॉसिबिलिटी की वजह से।
वॉइडेबल, एक contract बिकम वॉइडेबल जब कंसेंट फ्री नहीं होती। परफॉर्मेंस, वॉइड contract को परफॉर्म नहीं किया जा सकता, मेरे कटे हुए हाथों से पेंटिंग नहीं बनाई जा सकती। वॉइडेबल, यहाँ पे परफॉर्मेंस करवाई जा सकती है अगर वो पार्टी जिसके साथ गलत हुआ है वो जिद करे तो। राइट्स, वॉइड contract में किसी पार्टी को कोई राइट नहीं मिलता, वॉइडेबल में एक पार्टी को राइट होता है, क्या वो contract को रेस्काइंड कर सकते हैं। जी सर। इलीगल contract, जूते पड़ने वाला contract, वॉइड में जूते नहीं पड़ते, इलीगल में जूते पड़ते हैं। सारे इलीगल वॉइड होते हैं बट सारे वॉइड इलीगल नहीं होते। इलीगल के साथ साथ वाला भी इलीगल होता है, ध्यान रखिएगा, इलीगल के साथ साथ वाला भी इलीगल होता है। राहुल ने किसी का मर्डर कर दिया और राहुल का मेरे पास फोन आता है, सर एक डेड बॉडी डाल के आनी है। मैंने कहा डेड बॉडी, एक काम करूंगा भाई, मैं देखो मैं अपना किराया लूँगा, पर मैं ध्यान दी, आ, आ, मैं एग्जाम्पल को बेटा शुरू में लेता हूँ। राहुल बोलता है सर मुझे किसी का काम मर्डर करना है और मेरे पास गाड़ी भी नहीं है। मैंने कहा देख भाई मर्डर तो मैं करवाऊंगा नहीं, हाँ जब तू किसी का मर्डर कर देगा उस डेड बॉडी को पहुंचा जरूर दूंगा जहां तुझे जाना है। देखिए बेटा मैंने हालांकि मर्डर नहीं किया लेकिन मर्डर में साथ तो दिया ना। तो इलीगल, इलीगल एग्रीमेंट के साथ वाली सारे contract भी क्या माने जाते हैं, इलीगल माने जाते हैं। जूते सिर्फ राहुल को नहीं पड़ेंगे, वेद सर को भी पड़ेंगे। जी सर। इलीगल भी अलग है किससे, वॉइड से। ये बेटा ये दो जगह दे रखा है, एक जगह ऊपर दे रखा है, एक जगह टेबल फॉर्म में बता रखा है। तो आपको टेबल फॉर्म पढ़ना है, ऊपर जो दे रखा है उसको आप कट कर सकते हैं। टेबल फॉर्म में देखिएगा क्या दे रखा है, वॉइड एग्रीमेंट और इलीगल एग्रीमेंट के बीच में क्या डिफरेंस है। A void agreement is not necessary, सारे वॉइड इलीगल नहीं होते, इलीगल हमेशा वॉइड होता है। वॉइड एग्रीमेंट को लॉ ने मना नहीं करा, कर किसने मना किया चांद तारे तोड़ने को? इलीगल फॉरबिडन बाय लॉ होते हैं। वॉइड में जूते नहीं पड़ते, इलीगल में जूते पड़ते हैं। वॉइड के साथ वाला वॉइड नहीं होता, वो वैलिड भी हो सकता है, लेकिन इलीगल के साथ वाला इलीगल होता है, वो वॉइड होता है। अनएनफोर्सेबल, एक लाइन में बताओ बेटा क्या बताया था, जो वैसे तो सही होता है बट टेक्निकली कहीं ना कहीं गड़बड़ रहती है, जिसकी इंटेंशन अच्छी होती है, दोनों पार्टी सही होती हैं, पर कोई टेक्निकली मिस्टेक हो जाती है, जैसे रिटर्न में नहीं था, साइन नहीं था, एटसेट्रा एटसेट्रा, स्टैंप नहीं लगी हुई थी। जी सर। तो बेटा ये हमने देखा वैलिडिटी के आधार पर contract कितने तरीके का होता है। अब next, on the basis of formation of contract, contract formation बनाने के आधार पर contract कितने तरीके का होता है, बनाने के आधार पर, बड़े ध्यान समझना बेटा। ब्रॉडली देखा जाए तो दो ही होते बेटा, या तो एक्सप्रेसली या इंप्लाइड है। एक्सप्रेसली बोल के या लिख के जहां contract बनाया जाता है, एग्रीमेंट बनाया जाता है, उसको एक्सप्रेसली contract बोलते हैं। और जहां इंप्लाइड ना बोला जाए ना लिखा जाए, बस समझ लिया जाए, कंडक्ट व्यवहार से समझ लिया जाए, उसको इंप्लाइड contract बोलते हैं। इंप्लाइड contract का एक बच्चा भी है जिसको टैसिट contract बोलते हैं, ध्यान रखिएगा इंप्लाइड का ही बच्चा है वो, तो जो इंप्लाइड है वैसा ही टैसिट contract भी होता है, बस वो बच्चा कह रहा है मैं थोड़ा सा अलग हूं, मुझे पहचान बनानी, इसलिए उसका नाम रखा गया टैसिट। तो इस टैसिट contract का बाप कौन है, इंप्लाइड ही रहेगा।
तो फॉर्मेशन के आधार पर contract दो तरीके के हैं, या तो एक्सप्रेस contract या इंप्लाइड contract. फटाफट रिकॉल करो बेटा, मैंने आपको बताया एक्सप्रेस कौन सा, जिनको वर्ड्स या रिटर्न बोल के या लिख के जिन चीज़ों को टर्म्स बनाई जाती हैं उनको एक्सप्रेस contract बोलते हैं। सर इंप्लाइड contract कौन से, जो व्यवहार से पता लगते हैं। फॉर एग्जाम्पल मैं आइसक्रीम बेचता हूँ, मैंने आइसक्रीम भरी और राहुल के सामने कर दी, तो मेरा मतलब क्या है कि आप आइसक्रीम खाना चाहते हैं, फ्री नहीं है बेटा, मैं तो आइसक्रीम सेलर हूँ ना। आइसक्रीम मैंने उसके सामने की, राहुल ने आइसक्रीम खाई और पूरा गटक गया। एक बात बताइए, आइसक्रीम पूरी खा जाना क्या, क्या दिखाता है कि उसको लेनी थी, उसको परचेज करनी थी, उसको खाना था। अब वो कहता है बाद में मैं तो पैसे नहीं देता। मैंने कहा क्यों? वो बोलता है किसने ऑफर दिया था, किसने एक्सेप्ट किया था, ना मैं आप कुछ बोला ना आप कुछ बोले, तो मैं क्या बोलूँगा बेटे? जब तेरे सामने आया, तेरे सामने आइसक्रीम करी थी, तेरा मुंह फूटा हुआ था क्या, क्या तू मना नहीं कर सकता था? खाने के बाद तेरे को बढ़ाना ध्यान आ रहा है ऑफर, तो ये इंप्लाइड contract था। आप किसी चलती बस में चढ़ते हैं, चलती बस में चढ़ के बैठ जाते हैं, तो बेटा ये मान लिया जाता है कि आपने ऑफर को एक्सेप्ट कर लिया है। जैसे थर्ड एग्जाम्पल लेता हूँ, अगर आप रेलवे स्टेशन पे उतरते हैं, आपके पास ढेर सारा सामान है, ध्यान सुनना बेटा, मजदूर आदमी की बात है, आप रेलवे स्टेशन पे उतरते हैं, आपके पास ढेर सारा सामान है, एक कुली आता है, फटाफट आपके सामान को अपने सर पे रख लेता है और जहाँ जहाँ आप चलते हैं आपके पीछे पीछे चलता रहता है आपके घर में, और ना तुमने कुछ कहा ना वो कुछ बोला, बस उसने अपना सामान उठा लिया था और आपके साथ साथ चलता रहा था। तुम्हारे घर आके उसने सामान रख दिया और कहा बाबूजी पैसे दे दो। आप कहते हैं किसने बोला था, ना मैं बोला, ना offer, no acceptance, no contract. गलत बात, ये इंप्लाइड contract है। वो बेचारा कुली क्या बोलेगा, मालिक जब मैंने आपका सामान उठाया था और आपके पीछे पीछे दो किलोमीटर चल के आया हूँ, क्या आप तब मना नहीं कर सकते थे? It means contract दो टाइप के, बोल के लिख के एक्सप्रेस, बिना बोले इंप्लाइड। बहुत बढ़िया, आप सही सीख रहे हैं बेटा, बड़े जज्बे के साथ सीख रहे हैं, ये मुझे बहुत अच्छा लगता है। इंप्लाइड contract के आगे देखते हैं क्या लिख रखा है। इंप्लाइड contract वो होते हैं जो बिना वर्ड्स और बिना रिटर्न में होते हैं। एग्जाम्पल दे रखा है, ये वाले एग्जाम्पल आप पढ़ा करो और जो एग्जाम्पल मैं तुम्हें बताऊं वो तुम्हें सुना करो ताकि रिलेट कर पाओ। मैंने क्या बोला था, इंप्लाइड का एक बच्चा है टैसिट contract, ये भी इंप्लाइड जैसा होगा पक्का, बस यहाँ पे क्या है, कंडक्ट ऑफ पार्टी से आपको पता लगेगा। जैसे बेटा आपने इसमें एग्जाम्पल दे रखा है, आ, हम्म, क्या बोलते हैं उसको, जिसमें बिड लगाई जाती है, वो फॉल ऑफ हैमर नहीं होता एक, वो हथौड़े से एक दो तीन, फिर जो बोली लगाते हैं, फिर बोलता है जिसकी सबसे ऊपर बोली होती है उसके लिए वो बोली छूट जाती है। बेटा वहाँ पे ना तो खरीदने वाला बोलता ना जिसको सेल करनी है वो बोलता, बस आपने जो बोली लगाई है, जब अगर हैमर तीन बार टिक जाता है तो मान लिया जाता है सेल हो चुकी है। तो कैसे पता लगा? बाय फॉल ऑफ हैमर से। दूसरा इसमें एक क्लासिक एग्जांपल दे रखा है, आप एटीएम से जाते हैं तो सामने वाली पार्टी, आप एटीएम में जाते हैं कैश निकाल के आ जाते हैं, तो एटीएम और आपका जो रिलेशनशिप है वो किसका, टैसिट contract का है। अरे अल्टीमेटली बेटा कुछ नहीं, इंप्लाइड का ही पार्ट है।
जिसमें क्या लिख रखा है, the word tacit mean silent, या सब कुछ साइलेंट रहेगा। Tacit contract are those that are inferred, मतलब derive through the conduct of the party, जैसे falls of hammer. A classic example of tacit contract would be when cash is withdrawn by a customer from a bank. कोई बोलता नहीं, कोई वाउचर नहीं बढ़ता, कोई हाँ कोई ना नहीं, एटीएम से पैसे निकाल लेना क्या कहलाता है बेटा, टैसिट contract है। अनदर एग्जाम्पल क्या दे रखा है, ऑक्शन। ऑक्शन नीलामी जब होती है तो तीन बार हथौड़े को एक दो तीन, तीन बार, एक दो तीन भी नहीं बोला जाता, तीन बार बस आवाज़ आती है। तीन बार आवाज़ आने से पहले अगर उस बोली को चेंज नहीं किया जाता तो वही बोली फाइनल कर दी जाती है, इसको टैसिट contract बोलते हैं। ध्यान दें, कंफ्यूज होने की जरूरत नहीं है, टैसिट अलग नहीं, ये इंप्लाइड जैसा ही होता है, उसी का बच्चा होता है। क्वासी contract, बेटा फर्स्ट क्लास में बड़े अच्छे अच्छे एग्जांपल देके आपको क्वासी contract सिखा रखा है। नो ऑफर नो एक्सेप्टेंस, ना ऑफर है ना एक्सेप्टेंस है ना कंसिडरेशन है, फिर भी क्या बन जाएगा, contract. पूरा contract तो नहीं बनता लेकिन contract जैसा होता है, जिसको क्या बोलते हैं, क्वासी contract. जो काले अंगूर का एग्जाम्पल दिया था, एक आपके किराए के घर में रहने का एग्जाम्पल दिया था, वो क्वासी contract का एग्जाम्पल था। अगर आपको क्वासी contract कंप्लीट सीखना है तो मेरे यूट्यूब पे एक वीडियो पड़ी होगी क्वासी contract के नाम से, आप वो वीडियो भी बड़े ध्यान से देख सकते हैं। तो क्वासी contract वो जो एक्चुअल में contract तो नहीं होता लेकिन contract का भाई होता है, contract जैसा होता है। यहाँ बिना ऑफर एक्सेप्टेंस भी आपको contract के सारे राइट दे दिए जाते हैं, इसको क्वासी contract बोला जाता है। और फोर्थ बेटा, आजकल का ज़माना ई कॉन्टैक्ट का है, लोग ईमेल से कॉन्टैक्ट करते हैं, डिजिटल जो कॉन्टैक्ट होते हैं उसको ईमेल या ई कॉन्टैक्ट बोला जाता है। हमने दो कैटेगरी निपटा दी, फर्स्ट वैलिडिटी के आधार पर कितने तरीके के होते हैं, दूसरा परफॉर्मेंस, सॉरी क्या नाम है, फॉर्मेशन के आधार पर कितने तरीके के होते हैं, तीसरा परफॉर्मेंस के आधार पर contract कितने तरीके के होते हैं। परफॉर्मेंस के आधार पर ब्रॉड कैटेगरी बोलूँ तो दो, एग्जीक्यूटेड contract, एग्जीक्यूटरी contract, जिसमें दोनों पार्टी अपना काम निपटा चुकी हैं वो क्या है, एग्जीक्यूटेड। जब दोनों पार्टी का काम रहता है वो क्या है बेटा, एग्जीक्यूटरी, मतलब जिसकी फ्यूचर में परफॉर्मेंस होनी बाकी है, एग्जीक्यूटरी contract. जहां दोनों पार्टी अपना अपना काम करके अपने घर लौट चुकी हैं, एग्जीक्यूटेड contract. सर जहां दोनों पार्टियों का काम पेंडिंग है या जो contract की परफॉर्मेंस फ्यूचर में होनी है, इसके फिर से दो part, unilateral contract, bilateral contract. जहां एक पार्टी ने एक अपना काम कर दिया और एक पार्टी का काम फ्यूचर में आएगा उसको बोलते हैं यूनिलेटरल, जहां एक ने कर दिया दूसरे का रहता है। बायलेटरल, जहां दोनों पार्टीज का काम पेंडिंग होता है उसको बायलेटरल बोलते हैं। ध्यान दें बायलेटरी और एग्जीक्यूटरी में कुछ फर्क नहीं होता। फटाफट मैं आप लोगों को बता दूं, परफॉर्मेंस के आधार पर contract तीन टाइप के होते हैं, सॉरी दो टाइप के होते हैं, एग्जीक्यूटेड, एग्जीक्यूटरी। एग्जीक्यूटेड जो हो चुका, एग्जीक्यूटरी जिसकी परफॉर्मेंस फ्यूचर में आनी बाकी है, फ्यूचर में आनी बाकी, इसके फिर से दो टाइप होते हैं, यूनिलेटरल और बायलेटरल। यूनिलेटरल जो इसमें एक पार्टी ने काम कर दिया और बायलेटरल जहां दोनों पार्टीज का काम अभी पेंडिंग होता है। जी सर, ध्यान दे बेटा, आज की क्लास में हमने एक शॉर्ट में दनादन बड़ी इजी लैंग्वेज में एक रिवाइज कर लिया type of contract. Whole Indian contract में contract के कितने टाइप होते हैं उन सभी को मैंने एक छोटी सी वीडियो के अंदर आपके लिए लगा दिया, बड़ा ईजी वे में और बड़ा अंडरस्टैंडिंग के साथ। ध्यान दें, हमने शब्दों पर फोकस नहीं किया, हमने लाइन को रटने का प्रयास नहीं किया, एक बार अंडरस्टैंडिंग बिल्डअप की कि contract एग्जैक्टली क्या है। फटाफट मेरे साथ, आपको पता है क्लास के लास्ट में मैं रिवाइज करवाता हूँ, मेरे साथ रिवाइज करना बेटा। बोलो वैलिड सारे सारे एसेंशियल रिक्वायरमेंट, वॉइड जो कभी वैलिड था बाद में वॉइड हो गया, वॉइडेबल जहां धोखा हुआ है एक पार्टी के साथ दूसरी पार्टी के पास कोर्ट में जाने का राइट होता है, इलीगल जो लॉ ने मना कर रखे होते हैं, अनएनफोर्सेबल जो वैसे तो सही होते हैं बस टेक्निकली गड़बड़ में होते हैं। फॉर्मेशन के आधार पर बोल के या लिख के कौन से होते हैं, बोल के या लिख के, एक्सप्रेस contract बिना बोले, इंप्लाइड, इंप्लाइड का बच्चा टैसिट, दो एग्जांपल एटीएम और फॉलो ऑफ हैमर। बहुत बढ़िया बेटा। तीसरा परफॉर्मेंस के आधार पर दो पार्ट है, एग्जीक्यूटेड जो हो चुका है, एग्जीक्यूटरी जो फ्यूचर में होना है, उस फ्यूचर में जो होना है उसमें दो सीन हो, हो सकते हैं, या तो दोनों पार्टियों का काम पेंडिंग है या एक पार्टी का काम पेंडिंग है। अगर एक का काम पेंडिंग है तो यूनिलेटरल contract है और दोनों का काम पेंडिंग है तो बायलेटरल contract है। जय हिंद, जय भारत। मिलते हैं बेटा नेक्स्ट वीडियो के अंदर, तब तक प्लीज़ घर पे मेहनत करते रहिएगा, ऐसे ही पढ़ते रहिएगा जी।